आपका आज के महत्वपूर्ण प्रश्ण है ये भारत का राश्चिय द्वज किस कप्रे से बना है? तितली किसका प्रतीक है? वासको डिगामा का मबबरा भारत में कहा है? DSLR का फुल फॉर्म क्या है? अगर आप कुछ रोचक सवालों का जवाब जानना चाहते हैं तो विडियो को शुरू से अंध तक जरूर देखें आपका पहला सवाल है भारत का राश्चिय द्वज किस कप्रे से बना है? आपका विकल्प है A. उनी B. सूती C. सिल्क D. खादी आपका सही जवाब है D. खादी सवाल नमबर दो भारत के किस शहर में सबसे पहले कंप्यूटर का प्रयोग किया गया था? आपका विकल्प है A. कोलकाता B. जापान C. अमेरिका D. चीन आपका सही जवाब है A. कोलकाता सवाल नमबर तीन कोशिया का मस्तिश किसे कह दे है? आपका विकल्प है A. केनरक B. रिक्तिका C. रजधानी D. प्लैस्टिन आपका सही जवाब है A. केनरक सवाल नमबर चार वासकोडिदामा का मबबरा भारत में कहा है? आपका विकल्प है A. वाराण सी B. कोच्ची C. दिल्ली D. भोपाल आपका सही जवाब है B. कोच्ची सवाल नमबर पांच संस्कृत में किस फन को पोज कहा जाता है? आपका विकल्प है A. अंगूर B. कठल C. आम D. नीम्बू आपका सही जवाब है B. कठल सवाल नमबर च्छे तिली किसका प्रतीत है? आपका विकल्प है A. परिवर्तन B. दुर्भाग्य C. सौभाग्य D. अमर्ता आपका सही जवाब है C. सौभाग्य रोजाना ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को अंकर दीजे सवाल नमबर साथ कितने MB एक जीबी? आपका विकल्प है A. एक शून्य दो पांच MB B. एक शून्य दो चार MB C. एक शून्य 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 MB D. एक पांच शून्य शून्य MB आपका सही जवाब है B. एक शून्य दो चार MB सवाल नमबर आठ किस देश में शादी में संगीत बजाना मना है? आपका विकल्प है A. काबुल B. रोम C. जापान D. अमेरिका आपका सही जवाब है A. काबुल, अफगानिस्तान सवाल नमबर नौ अभिमान कितने प्रकार के होते हैं? आपका विकल्प है A. आठ प्रकार B. छै प्रकार C. नौ प्रकार D. पांच प्रकार आपका सही जवाब है C. नौ प्रकार सवाल नमबर दस आउस्ट्रेलिया के राष्ट्रिय पक्षी का क्या नाम है? आपका विकल्प है A. एमो B. बाज C. शुतुरमुर्द D. कबूतर आपका सही जवाब है A. एमो सवाल नमबर ग्यारा प्रित्वी गोल है यह सबसे पहले किसने कहा? आपका विकल्प है A. अरस्टू B. पाइथे गोरस C. ग्यालेलियो D. किपलार आपका सही जवाब है B. पाइथे गोरस सवाल नमबर बारा किस वर्णमाला में भाषाओं की संख्या सबसे अधिक है? आपका विकल्प है A. पुत्तरी मंदारिन चीनी B. कमिल C. खैमर D. हिंदी आपका सही जवाब है A. पुत्तरी मंदारिन चीनी सवाल नमबर तेरा भारत में पहले मोबाल फोन से किसने बाते की थी? आपका विकल्प है आपका विकल्प है A. डिजिटल सिंगल लंस रिफ्लेक्स B. डिजिटल सोसलेंज रिफ्लेक्स C. डिजिटल सिंगल लंस रियाक्शन D. डिजिटल सिंगल लाइन रिफ्लेक्स आपका सही जवाब है आपका सही जवाब क्या होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताए आप सभी लोग विडियो को लाइक कर दीजिए आप में दोस्तों के साथ शेर कर दीजिए और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ओन कर लीजिए धन्यवाद दोस्तों